ऐसे अन्य प्रश्नों को प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना करें।
भारत में प्रथम जैवमंडल रिजर्व की स्थापना कहाँ हुई थी? अ. नीलगिरी, ब. नंदा देवी, स. हजारीबाग, द. कान्हा। उत्तर अ. भारत में प्रथम जैवमंडल रिजर्व 1986 ई में दक्षिणी पश्चिम घाट, तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल में संयुक्त रूप से नीलगिरि क्षेत्र में स्थापित किया गया। इसका कुल क्षेत्रफल 5520 वर्ग किमी ही। इस क्षेत्र में मुकुर्थी, बांदीपुर, नागरहोल और वायनाड नेशनल पार्क स्थित हैं।